हिमाचल विस चुनाव, भाजपा का सकल्प पत्र जारी, सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 33 फीसद आरक्षण का वादा। शिमला, भाषा। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनावों के लिए रविवार को पार्टी का संकल्प पत्र जारी किया। संकल्प पत्र में राज्य में एक बार फिर भाजपा की सरकार बनने पर समान नागरिक संहिता यूसीसी लागू करने और सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 33 फीसद आरक्षण देने का वादा किया गया है। अपने गृह राज्य में विधानसभा चुनावों में एक सप्ताह से भी कम समय बचा होने के बीच नड्डा ने आठ लाख रोजगार सृजित करने, उच्च शिक्षा प्राप्त कर रही लड़कियों को स्कूटी देने और पांच नए मेडिकल कॉलेज खोलने समेत कई अन्य वादे भी किए। संकल्प पत्र जारी करते हुए पार्टी अध्यक्ष ने वादा किया कि अगर हिमाचल में भाजपा की सत्ता बरकरार रहती है तो पार्टी यूसीसी लागू करने के लिए एक समिति गठित करेगी। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार राज्य में वक्फ की संपत्तियों का सर्वेक्षण कराएगी ताकि उनके गैरकानूनी इस्तेमाल को रोका। किरभा सकल पत्र 2022 विमो कार्यक्रम दिनकरा रचे नय वन आई मल्लर एक राज्य में फिर सरकार बनी तो समान नागरिक संहिता लागू करेंगे जाए। महिला मतदाताओं पर ध्यान केंद्रित करते हुए नड्डा ने एक अलग संकल्प पत्र जारी किया, जिसमें सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 33 फीसद आरक्षण देने का वादा किया गया है। उन्होंने भाजपा के चुनाव जीतने पर छठी से बारहवीं कक्षा की छात्राओं को साइकिल देने की भी घोषणा की। एक सवाल के जवाब में नड्डा ने कांग्रेस द्वारा शनिवार को जारी घोषणा पत्र की आलोचना करते हुए कहा कि इसमें दूरदृष्टि का अभाव है। भाजपा ने घोषणा पत्र तैयार करने के लिए आम जनता से सुझाव लेने के वास्ते एक समिति गठित की थी। पार्टी का उद्देश्य है कि हिमाचल प्रदेश में हर बार सरकार बदलने की प्रवृत्ति रोकी जाए। हिमाचल प्रदेश की अड़सठ सदस्यीय विधानसभा के लिए 12 नवंबर को मतदान होगा।